ता पास्ट टेंस्र रहा मा total चाक्टा या चिक्वान,। पास्टटि अच्वान, फास्ट आचिस्प्सलीज पों सिंप्पली पास्ट पॉग्रिसिट्टू, थि भार्णि न। तो simple past पत्र में मैं पढ़िया जी simple past आमें कागो काईया बाद simple past रो meaning करा simple past it is an action or state of being that took place before the time when the sentence is written इटी simple past tense कोची जा आमें जेते वोलोगों कोटे sentence कोई तो जो टेके just रहा end हे जो ताहले आमें तो पाँच इटी simple past tense काईया जो मिती कोचे I spoke, I was late, मुलेट थिली, they dance, मने काणा dance करू थिले जो spoke रहें कोचे तो spoke आवड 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 दान्स जो भर्बन फर्म यूश कराया ही एटी काणा भर्बन भी तू फर्म यूश कराया हे जो काणा B2 आमें सिम्पल प्रेजेंट रहे भी एन फर्म युष कर चिले, अबन सिंपल पाश्ट र कारे न अ भर्बर ab Review घुट रयू करिया. अधापर तरेचे कनाद पास्त पोंग्रिशिब बा गॉंतिय। पास्त पोनषि पायर गॉंतिय। It is used to describe, to talk about an activity that was in progress at a specific point of time in the past. The emphasis is on the duration of the activity in the past. I was dancing, they were singing. Past progress शिफ्रे आमारा कौन लागिवाना वाच, प्लस, व्यार, प्लस, आये जे. जदि आमें एई फार्मुडा का आमें मने रखे, तला आमारा कौन सेंटेंस करिवार की चासी विधा बने. या मितामारा past progress शिफ्रे कौन लागिवाना वाच, प्लस, व्यार, प्लस, आये जे. ठीक यारा से मितामें simple present progress शिफ्रे कौन कर्थे लो ना easy लागे थे लो. I am going. You are dancing. I am eating. भर्बर आये फार्म बष्टला एटविमाजे past progressive शिफ्रे भर्बर आये फार्म बष्टला कीं तुछे तरे कौन बष्षो वाच, अउचलेली भर्बर आमार बष्टला वाच, आउव वाच, आव व्यार. it consists of the word had plus the past participle of the verb in example I had written the letter he had smiled बसे बसे बाष्भरबर इदी आवए आउ इन बाष्ट पास्ट पाटिस्पल पार्म पास्ट कि दैक है in दे had plus ed plus en अकर verb बाष्ट पास्ट पार्म पास्ट पार्म पास्ट पार्म पास्ल पास्ट आ बसे बास्या आनने में भर्बर यह फिन्ग में में ऊचिता सुख रामें Bachelor का कहा खुआ। लो आपकर चेकानन, Past Perfect Continution. Past Perfect Continution रहे काना अचाना, It is used to emphasize the duration of an action that was completed before another action and event in the past. जैसे के I had been doing, there had been complaint and she had been arguing माने का नशे argue करूठी बाशे करूठी तेटी मन्दे कान had plus been plus ing खर्म बाशियो करूठी माने कि बाशियो, had plus been plus ing खर्म डशे करूठी बाशियो बहर ब्र आ पॉर्फेक्टर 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 आ पॉर चाहला चुरे करल्या टां घूचाए एमेड़VIS लोसे भीम करनी। that will occur sometime after the sentence is written, it is often formed with the word I will run, they will participate future continues future tense is used to describe an event or action that will occur over a period of time at a specific point in the future I will be dancing, they will be singing Scute गय बी, मैने को एप लिड़ाननी गित्त गये ना हाँची, गित्त गये मैने को ludarna future कुही बुझा उझा उजुडु सेटीकिर आमान अमौना एक्ज्मपुल आई शेल हाव गौन, सीविल बिटान, दे विल बुटान। या वर पास्ट कार या。 या में पुरी कॉर्फेट कॉंते रहींिोंग्सुए इस मौन पज्राइए और आखनानास। future, they will have been smile, example, shall plus will plus have plus been ing, अधर have been बसिवा, अब भार ब्रा आमरा ing बसिवा, तो आमें इटी future आमें पत्र में करिए, आमें simple future आमें पढ़िया करिया करिया, ख़ले, shall plus will बसिवा, आमरता प्राइस हिवा जे future, future continuous, future continuous आमें करिया करिया करिया, ना, shall plus will plus be plus ing, तो आपर हैस हिवा आमरा करिया करिया, future perfect, future perfect रामें करिया करिया, shall plus will plus have plus past participle form, ये बन future perfect continuous आमें करिया, shall plus will plus have plus win plus ing form,